दोस्तो नमस्का कुछ साल पहले विरिंदर सेवाग ने भारते करिकर टीम के जब कोच की खोच शुरू हुई तो उसके लिए आवेधन किया था हलांकि उनका सपना पूरा नहीं हो पाया लेकिन अब उनका सेलेक्टर बनने का सपना पूरा होता हुआ दिख रहा है जियां इस वक्त सेलेक्शन कोमिटी जो है भारते करिकर टीम की वो उने एक सेलेक्टर की तलाश है क्योंकि चेतन शर्मा की जगा जो खाली हुई है रिक्त हुई है उस पर कोई चाहिए चाहिए करता क्योंकि उत्तरक शेत्र से कोई भी चाहिए करता भारते टीम में नहीं अगर आप की जो है जम्मेदारी अभी फिलाल सौपी गई है जब तक कोई नया चेयन करता नहीं आता और अगर कोई उनसे वरिष्ट आता है उनसे ज्यादा टेस्ट मैच खेलने वाला कोई खिलाडी आता है तो उन्हें ये जम्मेदारी मिल सकती है सेलेक्शन कमेटी के चेर्मेन की लेक तो फिर दस वन डे या बीस फर्सक्लास मैच खेले हो और अगर वो भी नहीं है तो तीस फर्सक्लास मैच खेले हो अगर बेशक उसने अंतराश्टी क्रिकेट ना खेलाओ अगर आप भारती क्रिकेट टीम के जो मजूदा चेयन करता की सूची देखेंगे तो उसमें मैचिस की एक कंडिशन रखी गई है और अगर साथ टेस्ट मैच खेले हैं तो फिर किसी भी और मैच की जरूरत नहीं है तो अब वर्ल्ड कप को करीब तीन सवा तीन महीने अभी दूर है उससे पहले ये आवेदन किया जाना एक तरह से जो पूर्व खिलाडी है उनके लिए मौका रहेगा और विरिंद्र सहवाग के बारे में खूब चर्चा हो रही है कि वो इस बार प्रबल दावेदार होंगे इस पत के लिए आप क्या सोचते हैं कि सहवाग कितने उप्यूक्त रहेंगे चेहन करता के तौर पर उत्तरक्षेत्र से अपनी राय कमेंट सेक्शन मे हमें जरूर दें अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें नवस्कार